एक गाओं में मखी राम और उसकी पत्नी रहते थे दोनों की उम्र हो चली थे पर अपनी कोई संतान नहीं हुई तो दोनों ने जम्बूरी को गोड ले लिया दोनों उसे बड़ा प्यार करते थे पर एक दिन शाम को जम्बूरी अचानक गायब हो गया मखी राम ने उसे बहुत दूले की कोचिशकी पर वो नहीं मिला तो वे दोनों पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट लिखाने पहुंचे साब मेरी रपट लिख लो यहां सब रिपोर्ट लिखाने ही आते हैं किस गाउं के रहने वाले हो साब पलटा गाउं भाई पलटा गाउं जहां सब उल्टा बोलते हैं मैं ऐसा नहीं हूँ ए सुनो, जो पूछो ठीक ठीक बताना अपने गाउं के तरह उल्टे जवाब नहीं देना चलो बोलो क्या हुआ साब मेरा बेटा कल रात से गुम है, कहीं मिल नहीं रहा अरे बेटा है या चीज, जो मिल नहीं रहा साब उसे ढूंट दो, मेरी पत्नी उसके बिना नहीं रह सकती देखो कल रात से इसका रो रोकर भुरा हाल है पत्नी जोर जोर से रोने लगी हाई हाई मेरा लाई अरे अरे रोणना बंद करो चलो बताओ क्या हुआ कर रात को वो कहा गया था साहब वो रोज साम को थोड़ी दर घर के बाहर ही खेलता था पर कल अचानक वहां से गायब हो गया हाई मेरा लाई अरे ये रोणना बंद करो मैं रिपोर्ट लिख रहा हूँ नाम क्या है मगी राम बड़ा पुराना सा नाम है उमर कितनी है 45 साल हैं पचास साल के तुम लग रहे हो बेटा पिन्तालिस कैसे हो गया साल मैं पचास का नहीं पैंतालिस का ही हूँ अरे बावले रिपोर्ट बेटे की लिखा रहा है तो उमर अपनी क्यों बता रहा है साल अपने नाम मेरा पुछा तो मुझे लगा उमर भी मेरी बतानी है अबै कौन से दुनिया से आयो बेटे का नाम बता जम्बूरी बेटे के उमर बता साल आप से बस दो ही मुट्टी कम है क्या मतलब पत्मी दोनों हाथों की मुट्टीयों को एक दूसरे पर रखकर सिपाही के मुझे आगे कर देती है ए फिचेटो पर वो और आगे आगे मैंने पहले का था सीथे जवाब दो नहीं तो मैं रेपोर्ट नहीं लिकूँगा बगी राम और पत्मी ने एक दूसरे को देखा इतना बड़ा था इसका क्या मतलब है तुम्हें अपने बेटे के उमर नहीं पता पत्मी पहले नामी फिर हामे से खिला देती है साब हम दोनों के अपनी कोई अलाद नहीं है जंबूरी को अभी छे महीने पहले ही गोद लिया है अब वही हमारा बेटा है पत्मी कहती है इत्ता बड़ा था रंग ऐसा है के हुआ दिखने में बहुत सुन्दर है काली-काली बड़ी-बड़ी आख है ठीके-ठीके यह बताओ कलशाम को जाने से पहले क्या बोला उसे बोलना थोड़ी आता है क्यों गूंगा है नहीं साब गूंगा तो नहीं है बस हाँ हाँ है करता रहता है कोई फोटोवाट है उसकी नहीं साब ए भगवान, देखो भी बड़े साब थाने में नहीं है, जब आएंगे तो मैं ये केस उनको दिखा दूँगा, तुम लोग अभी जाओ साब मेरा बेटा बहुत छोटा है कहा न तुम जाओ, कुछ पता चलेगा तो हम खुद तुम्हें बुलाएंगे थोड़ी देर बाद इंस्पेक्टर थाने में आता है, और अपनी कुर्सी पर बैट कर, टेबल पर दोनों टांगे पसार कर बोला एक सिरदर्द की गोली देना, आज मेरा सरदर्द से फटा जा रहा है सर आपको और सिरदर्द? आज हो रहा है, जूटा गएंगा, काम ना करने का बाहन है बस बसको एक डंगा केस सॉल्फ हो जा है तो इस बार प्रमोशन पक्का अच्छा तो इस सिरदर्द काम का नहीं प्रमोशन का है तुमने कुछ का? नहीं नहीं, सर कल के उस चोरी वाले केस का क्या हुआ? उसकी फाइल कहीं मिल नहीं रही मिलेगी भी नहीं, वो केस खतम हो गया राक्षस कहीं का? पुरा केस खुद डखार गया सर आज ये केस आया है बच्चा कल स्याम से गायद है, रूणना पड़ेगा बबाब आपको किसी पर कोई शक है? सर गुम होने में शक क्यों होगा? हो सकता है बच्चा गुमना हुआ, अपरण भी तो हो सकता है आज कल बच्चो को उठा कर ले जाते है, चलो तहकिकात करते है सर तहकिकात करनी ज़रूरी है बच्चे का केस है, इसे हलके में नहीं दे सकते सर आप तो जानते हैं, ये पल्टा गाउं का केस है जैसा इस गाउं का नाम वैसे ही इसके लोग यहां के सब लोग उल्टे-पल्टे जवाब देते ऐसे में तहकिकात देखा जाएगा मेरे प्रमोशन के लिए बच्चे को ढूंड कर इस केस को साल्व करना बहुत ज़रूरी है जी सर, अब चलो तहकिकात की शुरुवात मकीराम से ही करते है दोनों गाउं में मकीराम के घर के बाहर पहुंचे यहां तो गोबर की बदबू ही बदबू है बदबू? कहा है बदबू? प्रमोशन की बदबू भी खुश्च्बू लगती है अब मैं अपने प्रमोशन के चकर में मुझे गोबर क्यों सुगा रहा है तुमने कुछ कहा? नहीं सर ये जो तुम बड़बड़ा जाते हो कहीं मेरे बारे में नहीं सर आप तो सर है मकीराम वो मकीराम मकीराम तुम्हें अपने बेटे के गोमोने पर किसी पर कोई शाक है साब मैं कुछ समझा नहीं तुमारी किसी से कोई दुश्मनी है हो सकता है तुम्हें परिशान और दुखी करने के लिए बच्चे को गयब कर दिया गया हो नहीं नहीं साहब इस गाउ में ऐसा कोई नहीं है गाउवाले तो मेरा जम्बूरी को गोध लेने पर बहुत खुस हुए थे कहियों ने तो हमारी बहुत मदद भी की ठीक है हम तैकिकात करते है मगी राम और पत्नी इंस्पिक्टर की पैरों को पकड़ते हाई मेरा बेटा मेरा जम्बूरी कहाँ चला गया साहब उसे ले आओ उसके बिना हम जी नहीं पाएंगे अरे चलो अटो तुम सर के पैर छोड़ो हम उसे डूढने के लिए आया है सिपाही रास्ते में जाते हुए दो आदमी उसे ए सुनो तुमने जम्बूरी को कही देखा है एक आदमी ने हाँ में सरहलाया कहां कहां देखा उसे जंगल में कहां मतलब इसकाओं में तो Marriage नहीं है क्या के रहा है है साव मसकरी करड़े ही लियुए हो सइर को अगर गुस्सा आया तो दोनों को ऐंदर कर देंगे समझे जम्बूरी जंगल में लचल साभ इसकी बात मत सुनो यह थोड़ा खागा ऑगा आप जो बोलोगे उसमें से कोई भी नाम पकड़के जंगल जंगल ही वोलेगा। तेरा दिमाग खराब है। तेरा दिमाग खराब जंगल जंगल जंगल। अरे चुपोजा ना, साथ जंबूरी अकसर सरकस में भाग जाता था। आप वहाँ पता करो, वो वही होगा। चलो सरकस चलते हैं। दोनों सरकस में आते हैं। ऐख सुनो, इस सरकस के मलिक को बलाओ। मलिक हाथ में चाबो गुमाते हुए आया। तुमी इस सरकस के मालिक हो ? मेरे शिवा और कौन हो सकता है। अबे ओ, ज्यादा गुमा फिरा आगे बात मत करना, जो पुछा जाए सीधे सीधे बताओ, कितने बच्चे हैं सरकस में, मालिक ने तीन उलिया दिखाई, अबे मुझे बोल, तीन, तीन बच्चे हैं, तुम्हें पता नहीं छोटे बच्चों से काम करवाना गेर कानू नहीं ह वो बच्चे यहां काम नहीं करते, उनके माबाब करते हैं, वो तो बस यहां उनके साथ रहते हैं, सब बच्चों और उनके माबाब को बलाओ, यह वाला तो उम्मर में बड़ा लग रहा है, एवे टा चलो, तुम जाओ यहां से, तुम यहां किसके साथ रहते हो, अपने मा माई और वो मेरे बाबू, बाबू के माई बाबू दादा दादी है, माई के माई बाबू नानी है, और हाँ, एक कालू काका भी है। बस बस रेल गाडी रोको, ठीक है बेटा, अब तुम जाओ। तीसरा बच्चा बहुत मोटा और हस्मुक था, बच्ची को जोर-जोर से हस्ता देखकर, तुम हस क्यों रहा है। अंगल, मुझे एक नहीं पास टॉफी देना। मेरे पास तो बस एक ही टॉफी बच्ची है। नहीं, मुझे पास देना। अब है मोटे इतनी टॉफी खाके और मोटा हो जाएगा। मेरे लकडी जैसे बेटे को मोटा कहा। शरम नहीं है इतने। मैंने कब मोटा कहा। इसने तो कुछ भी नहीं कहा। हम लोग मन की बात जान लेते हैं। ये हवलदार की जैबी पूरे पास टॉफी है। और इसने मेरे लाला को मोटा भी कहा। ये लो तुम सब रखो। चलो और तुम लोग जाओ। दोनो सरकस से निकलकर चड़क पर बनी पान की दुकान पर। ओ भीया दो पान बनाना। अभी दो मिनिट में बनाता हूं साब। सुनो मकिराम का बेटा जम्बूरी कल शाम से गायब है। तुमने उसे गहीं देखा है। साब उस जम्बूरी के लिए इतना परिसान हो रहे हो। कोई कामाम ने लगता आपके पास। ए जाला जबान में चलो। जो पूछा बस वह बताओ. नहीं साब देखा तो लहीं। कहाँ जायगा वो बेचारा। उस गथी के पास ही होगा। कौन गधी? उसकी मा और कौन? उसकी मा को गधी कहते तुम्हें शरम नहीं आती. साब अब गधी को गधी को कहूं तो और क्या खूं। मैं सच कहता हूँ इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है मैंने तो जब जम्बूरी को मकी राम को बेचा था उसके बाद कभी मुणकर भी उसकी और नहीं देखा अच्छा बेटा, बच्चे को गोज नहीं दिया बेचा है तुम ये भी करते हो तुम ये तो अच्छे से देखूँगा साहब मुझे रुपयों की सक्त जरूरत थी वरना काह है वो बुलाओ से साहब इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है वो खुद ही वहाँ से भाग कर अपनी मा के पास आ गया अब ये सुना नहीं साहब ने का का, बुलाओ से साहब वो रहे दोनों जम्बूरी और उसकी मा काह है साहब है तो सामने काह है सामने तो बस दो गदे गडे ए जम्बूरी, इधार आ गधी का बच्चा दौरते हुए आ गया साहब यही तो है जम्बूरी ये है मकीराम का बेटा साहब उसके अपनी कोई अलाद नहीं है न तो वो मेरी गधी का बच्चा ले गया कह रहा था कि यही अपसे मेरा बेटा है अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है इंस्पेक्टर और सिपाही वहीं से चले जाते हैं रास्ते में साहब किसीने यहाला सवाल पूसा ही नहीं तो तुम ही उसे मेरा बेटा मेरा बेटा कह रहे थे साब, वो मेरा बेटा ही है तुम्हारा बेटा रत्तिनाथ के घर अपनी मा के पास है साब, वो एकनी दूर वहाँ चला गया हाँ, और सुनो, तुम उसे अपनी मा से मिलने से नहीं रोख सकते मैंने उस रत्तिनाथ को रुपए हमें पता है कि तुमने जंबोरी को उसे खरीदा है तुम उसे अपने पास रख सकते हो पर उसकी मा से मिलने से नहीं रोख सकते, समझे जी साब, अपसे मैं खुद ही उसे मिलवा लाया करूंगा पता नहीं मेरा पर्मोशन कब होगा सोचा था यह केस सौल्ड होते ही पर्मोशन भका कमबक्त केस